Yes students, we are doing unit 10 that is capacity. और मैंने आपको कल बताया था बेटे कि वन लीटर में वन थाउजेंड मिलीलीटर होते हैं, ठीक है। One litre equal to one thousand millilitre और थाउजेंड में थ्री जीरोज आती हैं। Okay, so now see this conversion. यहाँ पे आपको एक कन्वर्जन गिवन है, मैं ये वाला करवा रही हूँ, ठीक है। और पेज नंबर 109 ओपन कर लेंगे सभी के सभी। Take pencil with you and eraser also. See this question, six litre. Six litre को बेटे हमने मिलीलीटर में चेंज करना है, ठीक है। सिक्स लीटर को मिलीलीटर में चेंज करना है। अब आपको पता है बेटा कि one litre is equal to thousand millilitre, है ना। ये चीज हमें पता है कि एक लीटर में थाउजेंड मिलीलीटर होते हैं। एक का पता है, ज्यादा के लिए निकाल रहे हैं, सिक्स लीटर के लिए, ओके, सिक्स लीटर्स के लिए निकाल रहे हैं, ज्यादा के लिए निकाल रहे हैं, तो हम क्या करेंगे, कौन सा ऑपरेशन लगाएँगे? Yes, multiplication. Okay, we will apply the operation multiplication. तो हम क्या करेंगे, सिक्स को थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर देंगे और हमारे पास जो आंसर आएगा that will come in the millilitre. Okay, so this question is very easy. Six multiply by thousand millilitre. Thousand millilitre से हम इसको मल्टीप्लाई कर रहे हैं, किसको, सिक्स लीटर को, तो ये ऑटोमेटिकली आपका मिलीलीटर में चेंज हो जाएगा। तो जो यूनिट होगी लास्ट में वो हमने मिलीलीटर लगानी है। नाउ सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स जीरो जा जीरो, सिक्स जीरो जा जीरो, सिक्स जीरो जा जीरो, यानी कि थ्री जीरो आपने बेटे एज इट इज लगा देनी है। ओके, क्योंकि किसी भी नंबर को आप जीरो से मल्टीप्लाई करोगे तो आपको जीरो ही मिलेगा, क्योंकि जीरो क्या है, खाली है, और खाली आपको मल्टीप्लाई करके क्या देगा, खाली नंबर देगा, जीरो ही देगा। Okay, now see the worksheet one, solve the following. See question number one, nine litre equal to nine multiply by dash millilitre. अभी अभी तो हमने किया है यहाँ पे कि अगर हम किसी भी नंबर को थाउजेंड मिलीलीटर से मल्टीप्लाई करवाएँगे तो हमारे पास जो आंसर आएगा वो मिलीलीटर में आएगा, है ना। तो यहाँ पे फर्स्ट बॉक्स में हम क्या लिखेंगे, thousand. Okay, nine multiply by thousand millilitre equal to कितना हो जाएगा, नाइन थाउजेंड मिलीलीटर, क्योंकि नाइन को वन से मल्टीप्लाई किया वी विल गेट नाइन और जीरो हमारी एज इट इज लग जाएगी। तो ये कंप्लीट आपका मल्टीप्लाई होके क्या आया, nine thousand millilitre. Now see the second one, two litre equal to two multiply by dash millilitre. तो यहाँ पे हमें किससे मल्टीप्लाई करवाना है, ऑब्वियसली थाउजेंड से, है ना। ये सारे क्वेश्चन में हम ऐसे ही करेंगे। अब टू को जब हमने थाउजेंड से मल्टीप्लाई करवाया, what we will get, we will get two thousand millilitre. Okay, और थाउजेंड में कितनी जीरोस आती हैं, three.
Now 4 litre equal to 4 multiply by 1000 millilitre. 4 multiply by 1 this is 4 और जीरोस एज इट इज हम लगा देंगे, ठीक है। 3 जीरोस हमने एज इट इज लगानी है। Now 4, 5 लीटर इक्वल टू, बेटे यहाँ पे आपने एग्जैक्ट आंसर लिखना है मल्टीप्लाई करके, क्योंकि आपको एक ही बॉक्स गिवन है तो हम डायरेक्ट आंसर लिखेंगे, दिस बिकम 5000। और ये आपके लिए होमवर्क रहेगा 5 और 6 क्वेश्चन।